हेलो सब्सक्राइब आप लोग का स्वागत है और आज की देखनेश शुरू करते हैं उससे पहले बनता है यार बनता है बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों कल की देखनेश तो भाई हमारी छपड़ फार दी इतना ज्यादा व्यूस इतने सारे कमेंट्स 40,000 लाइक्स कल हमने नया सेटप इंटर्ड्यूस किया था और हमारी बेटी को भी लाएते और सारा क्रेटिट आईज़ों को ही जाता है कि उसके वज़े से आपने इतना प्यार दिया और अगर रोज इसा मिल जा ना लाइफ सेट है बावा लाइफ सेट है एनिवेस दोस्तों बहुत सारे फीड रहेगा ही रहेगा कल भी जब शुरू पर नहीं रखा था तो काविसा लोग कंप्लेंट करें थे वो मेरी बेटी हाथ लगा जीति इसले हटा दिया था लेकिन कल तो था ही है और हमेशा रहेगा दोस्तों वैसे दोस्तों पोल रखाओ आप मुझे बताईए सेटप कैसा करना विडियो पसंद आएगी लाइक करना और फड़ा बट से आज की रेक्ट्यूस शुरू करते हैं पर यहां पर सैमसंग से इंडिया में आज सैमसंग ने अपने गैलक्सी नोटें लाइट को लांच कर दिया है जिहां बहुत टाइम से लीक्स रूमर्स आ रही थी लेकि कलर्स भी है और तीन फरवरी से आप उसको उनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी जाके पर्चेस कर सकते हैं 6.7 इंच की सूपर एमलोट की आपको एक बड़ी डिस पर मिलती है इंफिनिटी ओ वाली है साथ में पीछे ट्रिपल कैमरा है 12 का प्राइमरी है F1.7 का अपर्चर है OIS इस भी मिलता है उसके बाद 12 का वाइड एफी 12 का टेल फोट है 32 मेगा पिक्सल की सेल्फी है 4.5 जामेच की बैटरी है सूपर फास चारजिंग भी है और साथ में आपको इसमें 9810 वाला प्रसेर मिलता है लेकिन में हाइलेटिंग फिचर यही है इसका S Pen जो आपको Note 10 में मि करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों इंडिया के अंदर तेलिंग अना स्टेट एलेक्शन कमिशन ने एक नए एप को इंटिड्यूस कर दिया है वोटिंग के टाइम पर यहाँ पर बताया है कि अगर आप जब भी वोट डालने जाते या फॉर इसमपल नहीं जाते त उसके बाद उसके फेस को स्कैन किया जाएगा और फिर वो उपर बेजा जाएगा कि भाई यह आदमी आया था इसने वोट डालके गया था फिर उसके आईडी से अगर मैच कर देंगे फाइनली तो वो पकड़ा जाएगा कि अभी भी पता चल जाता है कि इसका आईडी यह ह कि वो फेस वाला सिस्टम भी उपर चला जाएगा और आईडी प्रूफ चला जाएगा तो फिर तो वो पकड़ा जाएगा तो तो तेलेंगाना ने अब यहाँ पर दस अलग लग जगा पर अपने स्टेट में यह लगाएंगे और उसके बाद शायद समय दूसरी जगा पर यह सिस्टम देखने को मिल सकता है यह अच्छा भी है दोस्तों कि बहुत कांट होते जब वोट डालने जाते तो फेशल एप जो आया है इससे बहुत ज्यादा है अब देखते हैं दोस्तों और कहा कहा यह आता है जितों आने वाला वक्त ही पताएगा तो यहाँ पर दोस्त इसस्टम वाला फीचर दे दिया है माई जू एप में अगर आप जाते तो वहाँ पर आपको वर्ट्वल पेमेंट एड्रेस है वही पर यूपी ए हैंडल है आपको नंबर डीटेल्स कार्ट के डीटेल्स डालके आप रेजिस्टर कर सकते हैं और उसके बाद फिर जीओ से ह पहले से लेकिन अब यूपी आई भी उन्होंने एड कर दिया है जाईए अगर आपके पास यह आ जाता है तो आप भी इसका इस्तवाल कर लेजिए तो यहाँ पर दोस्तों इंडिया के अंदर फाइनली कॉलकॉम ने अपने नए प्रोसेसर को जो वह अनौन्स कर दिया है आप इनको budget category वाले जो वह प्रोसेसर बोल सकते है जहाँ पर Qualcomm Snapdragon 720G आया है जो 730G का lighter version है Snapdragon 662 है और साथ में Snapdragon 460 है जो कि 450 का थोड़ा सा better version आप उसको बोल सकते है अब यहाँ पर जो 720G और यह जो तीनों प्रोसेसर है वैसे इन में आपको Wi-Fi 6 मिलेगा आपको 4G connectivity मिलेगी वो better मिलेगी और तीनों में आपको Bluetooth version 5.1 मिल रहा है तो connectivity के मामने में यह बहुत ही ज़्यादा आगे और साथ में gaming और AI से भी regarding यह तीनों जो प्रोसेसर है वो आपको काफी बढ़िया देखने को मिलेगी वैसे एक और चीज़ यह दोस्तों कि इन सारे प्रोसेसर में आपक तो 2.3 GHz के परे Cortex A76 वाले 2 कोर्स है और Cortex A55 वाले 6 कोर्स है इसमें आपको Cryo 465 वाले कोर्स मिलते है जो नए वाले है और साथ में Adreno 618 वाले आपको GP मिलता है यह सेम GP है जो आपको 730 GB भी मिल रहा था और साथ में इसमें दोस्तो 192 Megapixel की कैमेरे का सपोर्ट है जो बहु यह प्रोसेसर देखने को मिल सकता है और दोस्तों Realme ने और Xiaomi ने इंडिया में अनौंस कर दिया कि हमारे फोन्स आएंगे जिन में हम इस वाले प्रोसेसर का अनौंस करेंगे तो देखके वैसे काफी कूल लग रहा है इतना ही नहीं Xiaomi ने तो यह भी बुल दिया कि Snapdragon 865 और Snapdragon का 765G और उसके बाद उन्होंने नीचे 720G लेका है तो यह तीन प्रोसेसर तो Xiaomi ने और इंडिया के लिए कंफर्म कर दिये उसमें बता जारा कि वो 70% बेटर है Snapdragon 450 से जो बहुत ही अच्छी बात है और उसमें Adreno 610 वाला GPU है जो काफी इंप्रेसिव है तो यह सारे प्रोसेसर जो कॉलकॉम ने अनौंस कर दी है इंडिया के लिए जो बहुत सारी कंपनिस इनको आने वाले समय में लेके आएगी जो Snapdragon 720 Q1 से ही काफी सारे फोंस आएंगे Xiaomi, Realme उसमें included होगे जो आएंगे और जो 662 और 460 वो mid से और end से हमें इंडिया में देखने को मिले गए वैसे इसके बारे में क्या खाल है दोस्तों आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों इस नों ने जो अपने 17 जनवरी प्लेस हो गया है और यह बहुत ही important satellite है जो communication के लिए काम करता है जिसे की DTHO, television, applings, Vsat वगरा के लिए तो finally दोस्तों उनने जो छोड़ा था 17 जनवरी को आज वो successful हो गया है तीसरे और भी tracing manual के बाद में 15 साल की इसकी life है ऐसा भी यहाँ पर बताया तो और काफे सारा इसमे काफी अच्छा लग रहा है मैं तो बस चंजरेयां 3 का वेट कर रहा हूँ आप कर रहे हैं आप मुझे comment करके बता सकते हैं तो यहाँ दोस्तों इंडिया के अंदर हम सभी लोग सबसे ज्यादा 2020 में अभी किसी का इंतिजार करेंगे स्मार्टफोन की industry में तो वो है Poco मैं ज इससे यह लगता है दोस्तों कि वो लोग ऐसा बताना चाहरे कि हम अब revive कर रहे हम एकदम independent brand हो चुके तो अब हम कुछ नया करने वाले season 2 episode 1 वो लोग महाँ पर दिखा रहे हैं और वो लोग कह रहे हैं कि बस ऐसे देखो ऐसे आस्तिन को यह चाड़ा दिए अब हम तयार हो चुके है और शायद से में बहुत जल्दी एक नया फोन मिलेगा Poco F2 या Poco F2 Lite या Poco X2 कुछ भी हो सकता है फरवरी के महीने के दर एक अच्छा वीडियो दोस्तों आने वाला है Poco से रिगारिंग थोड़े दिनों में आप लोगों को मेरी तरफ से उसके लिए आप स्टे करना वैसे कुछ Easter Eggs या कुछ Hidden Message इसमें से आपको दिख रहा है वो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं वैसे जो लगया तो इंडिया में शामी ने अपने Mi Router 4C को जो वो लांच करती है इसके जो प्राइस है वो ट्रिपल नाइन यानि की हजार रोपी की है यह औरी चैनल में लॉंच हो गया था यह एक वायरलेस राउटर है जिसमें आपको चार हाइप परफॉर्मेंस ओम्नी डिरेक्शनल एंटेनास मिलते हैं 2.4 गिगार्ट वाइफाइ बैंड है जो 300 Mbps के आपको स्पीड डेता है मी वाइफाइ एप से आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं जिसमें आपको बैंडविट ऑप्टिमेशन टूल्स और पैरेंटल कंट्रोल जिसे फीचर मिलते हैं साथ में 1964 डिवाइस तक आप इसमें जो वो कनेक कर सकते हैं मी डॉट कॉम पर अलड़ी सेल पर जा चुका है उसके अलावा भी बहुत सारे कूल फीचर से अगर आपको यह चाहिए तो आप इसको जाकर पर्चेस कर लीजिए और इसका फाइदा उठा लीजिए तो यहाँ दोस्तों इंडिया के अंदर हम सभी लोगों को बहुत ही जल्दी ओपो का रेनो 3 प्रो जो वो देखने को मिलेगा बहुत जल्दी मतलब बहुत जल्दी 1000 परसंट मैं आपको कंफर्मिशन दे रहा हूँ यह आ जाएगा मेरे पास भी अंबॉक्सिंग के लिए औ ना तो यह कंफर्म डे ओपर रेनो 3 प्रो जो रिसेंटली चैनल में लॉंच हुआ है थोड़े बहुत चेंजस होगे शायद प्रोसेसर में हाडवर में कुछ तो कटबड़ी हुईगी उसके बाद हमारे हाथ में आएगा आएगा बहुत ही जल्दी आएगा आप में पहला वायरलेस एटपोन आया था जिसमें बाता है कि इसमें सिगनल जो था वो ट्रांस्मिटर के द्वारा रेसीव होता था जैसे की रेडियो में होता है जी हां तो आज की रिए नियुस पसंड़ाइगी अगर आपको पसंड़ना तो जब्स वीडियो को लेक्क करिए जुझ से ठी हमें जब्स पसंड़ना जब्स पसंड़ना जब्स पसंड़ूने की रेडियो को लेक्रानस्मिटर के जिए रेक रेड़ना जिए.